Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों आज है 25 सितंबर 2020 और आज की Current Affairs में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और PDF के लिए टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें, जिसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, टाइम मैगजीन की 2020 की 100 प्रभावशाली लोगों की सूची में किस भारतीय राजनेता को शामिल किया गया है? तो इसका आंसर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ऑप्शन ए सही होगा। तो टाइम मैगजीन ने 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची जारी की है, जिसमें भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को इस सूची में एकमात्र राजनेता के रूप में रखा गया है। 2014 में सत्ता में आने के बाद उन्हें इसके लिए चौथी बार नामित किया गया है। इस सूची में 5 श्रेणियों में लोगों का नाम दिया जाता है, जिसमें कि पायनियर्स, कलाकार, नेता, टाइटन्स और आइकन्स लोग इसमें शामिल होते हैं। ठीक है, मैं आपको बता दूं कि प्रोफेसर रविंद्र गुप्ता पायनियर्स की श्रेणी में क्नील-, क्लिनिकल माइक्रोबायोलॉजी के प्रोफेसर हैं, जो कि एचआईवी के इलाज के लिए काम कर चुके हैं, इनको भी इस लिस्ट में शामिल किया गया है। और भारत के कलाकार यानी कि बॉलीवुड अभिनेता आयुष्मान खुराना को भी इसमें शामिल किया गया है। साथ ही साथ ब्लिक्स आइकन की श्रेणी में उनको शामिल किया गया है। तो एकमात्र राजनेता के रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को शामिल किया गया, तो ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, हाल ही में वर्ल्ड मैरीटाइम डे कब मनाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा 24 सितंबर, ऑप्शन डी सही होगा। तो विश्व समुद्री दिवस यानी कि वर्ल्ड मैरीटाइम डे, तो ये 2020 में 24 सितंबर को एक ऑनलाइन कार्यक्रम के रूप में विश्व स्तर पर मनाया गया। विश्व समुद्री दिवस मनाने की सही तारीख व्यक्तिगत सरकारों पर निर्भर है, लेकिन ये आमतौर पर सिपन-, सितंबर माह के अंतिम सप्ताह के दौरान ही मनाया जाता है। ठीक है, और इस वर्ष के विश्व समुद्री दिवस 2020 का जो विषय है वो है sustainable shipping for a sustainable planet. ठीक है, ध्यान रखेंगे इस वर्ष का जो विषय है वो है sustainable shipping for a sustainable planet, जो कि संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों एसडीजी के बारे में जागरूकता बढ़ाने और अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन एमओ और इसके सदस्य राज्य द्वारा लक्ष्य प्राप्त करने के लिए काम करता है। ठीक है, बात करें अंतर्राष्ट्रीय मैरीटाइम संगठन के मुख्यालय की, तो इसका मुख्यालय लंदन में है, जो कि यूनाइटेड किंगडम में है। और अंतर्राष्ट्रीय मैरीटाइम संगठन की जो स्थापना हुई थी वो 17 मार्च सन 1948 1948 में हुई थी। ठीक है, और इसकी महासचिव हैं किटेक लिम। चलिए यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, एमी पुरस्कार 2020 में सर्वश्रेष्ठ ड्रामा सीरीज का खिताब किसे मिला है? तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें जो राइट आंसर है सक्सेशन, ऑप्शन बी सही होगा। तो कोविड नाइन्टीन के समय में एम्मी अवार्ड 2020 से हॉलीवुड के पहले प्रमुख शो की शुरुआत हुई है। इस समारोह की मेजबानी जिमी किमेल द्वारा लॉस एंजल्स के एक खाली थिएटर में की गई थी, जिसमें दर्शकों की नामांकितों की कटआउट थी। और मैं आपको बता दूं कि इसमें सक्सेशन सर्वश्रेष्ठ ड्रामा सीरीज चुनी गई है। ड्रामा सीरीज में सहायक अभिनेत्री के रूप में जूलिया गार्गर ओजार्क को चुना गया है और ड्रामा सीरीज में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में बिली कुड्रप को चुना गया है और उत्कृष्ट निर्देशन के लिए सक्सेशन ही जो ड्रामा है उसको चुना गया है। ठीक है, तो इन सब पॉइंट्स को आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने किस क्रम का स्थापना दिवस मनाया है? तो इसका आंसर होगा छियालीसवां स्थापना दिवस मनाया, तो ऑप्शन बी सही होगा। तो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने अपने छियालीसवें स्थापना दिवस को मनाया है। देश में पर्यावरण संबंधी शोध, निगरानी, विनियमन और प्रवर्तन के लिए केंद्र सरकार के तकनीकी अंग के रूप में 23 सितंबर सन उन्नीस सौ चौहत्तर नाइनटीन सेवेंटी फोर को जल प्रदूषण निवारक और नियंत्रक अधिनियम 1974 के अंतर्गत सीपीसीबी यानी कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी कि सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड इसको स्थापित किया गया था। इसकी स्थापना के बाद सीपीसीबी देश के पर्यावरण को बचाने की दिशा में काम कर रहा है। इसकी कुछ पूर्व सक्रिय गतिविधियां भी अलग-अलग क्षेत्रों के लिए विशेष मानकों का निर्माण करती रही हैं। तो ओवरऑल आप समझ सकते हैं कि देश में जो प्रदूषण नियंत्रण का काम करता है तो वो करता है केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, और इसकी स्थापना का दिवस हाल ही में मनाया गया है छियालीसवां। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव, यूएनईपी की क्षेत्रीय एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा खुशी चिंदालिया, ऑप्शन ए सही होगा। तो सत्रह वर्षीय खुशी चिंदालिया को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी टुंजा इको जनरेशन के द्वारा भारत के क्षेत्रीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। अपनी नई भूमिका में खुशी जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण संरक्षण के महत्व तथा पर्यावरण सुरक्षा के बारे में जागरूकता बढ़ाएंगी। वो फरवरी 2021 तक विभिन्न पर्यावरण जागरूकता कार्यक्रमों में भाग लेंगी। ठीक है, बात करें यूएनईपी के मुख्यालय की तो ये केन्या की नैरोबी में है। इसके अध्यक्ष हैं इंगर एंडरसन। यूएनईपी की स्थापना हुई थी 5 जून उन्नीस सौ बहत्तर, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत की पहली राफेल महिला फाइटर कौन होगी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका आंसर होगा शिवांगी सिंह, ऑप्शन सी सही होगा।
तो फ्लाइट लेफ्टिनेंट शिवांगी सिंह पहली महिला राफेल फाइटर पायलट बनने जा रही हैं। वाराणसी की फ्लाइट लेफ्टिनेंट शिवांगी सिंह अपने रूपांतरण प्रशिक्षण के पूरा होने के बाद औपचारिक रूप से अम्बाला एयरफोर्स एयरबेस में 4.5 पीढ़ी के राफेल की 17 गोल्डन एरो स्क्वाड्रन में शामिल होंगी। ये प्रशिक्षण तब तक आवश्यक होता है जब एक लड़ाकू पायलट एक फाइटर से दूसरी फाइटर में बदलता है। ठीक है, तो आप ध्यान रखेंगे ये राफेल महिला फाइटर बनेगी, पहली महिला होंगी शिवांगी सिंह, क्योंकि आपको पता ही है अभी हाल ही में जो है फ्रांसीसी राफेल विमान भारत में आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में राजस्थान के किस जिले में नो मास्क नो सर्विस अभियान शुरू हुआ है? तो इसका आंसर होगा जोधपुर, ऑप्शन ए सही होगा। कोविड नाइन्टीन के संबंध में जनता में जागरूकता बढ़ाने के प्रयास में जोधपुर जिला प्रशासन ने 22 सितंबर 2020 को नो मास्क नो सर्विस ये अभियान शुरू किया है, यानी कि नो मास्क नो सर्विस और नो एंट्री, ठीक है, ये अभियान शुरू हुआ है। और इस जागरूकता अभियान के तहत पूरे जोधपुर में लोगों को मास्क का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए कई पोस्टर वाहनों को भी यूज किया गया है। जोधपुर में कोविड नाइन्टीन मामलों में अचानक वृद्धि के बाद इस तरह का कदम उठाया गया है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, Reliance retail में किस कंपनी ने 1.28% की हिस्सेदारी खरीदी है? इसका आंसर होगा केकेआर। तो अमेरिकी निजी equity firm KKR and company Reliance Industries Limited की खुदरा शाखा में 1.28% हिस्सेदारी खरीदने के लिए 5,550 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। मुकेश अंबानी द्वारा संचालित समूह धन अर्जित करने का विस्तार करता है, जो पहले ही 20 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक का शुद्ध लाभ प्राप्त कर चुका है। इस निवेश में ग्रोसरी स्टोर और फैशन चेन संबंधित करने वाली रिलायंस रिटेल की मूल्य प्री मनी इक्विटी मूल्य पर चार दशमलव दो एक लाख करोड़ रुपए का इसका कुल बजट है। ठीक है दोस्त, ध्यान रखेंगे कि केकेआर ने भी रिलायंस रिटेल में निवेश किया है। मैं आपको बता दूं कि रिलायंस रिटेल, सॉरी यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि रिलायंस कंपनी ओवरऑल भारत में सबसे अधिक बाजार पूंजीकरण वाली कंपनी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, Billie Jean King Cup इसको किस टेनिस कप का नाम बदलकर रखा गया है? तो इसका आंसर होगा फेडरेशन कप, ऑप्शन ए सही होगा। तो अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ आईटीएफ ने फेड कप के नए नाम यानी कि फेडरेशन कप के नए नाम महिला टीम टेनिस विश्व कप का अनावरण किया है, जिसका नाम बिली जीन किंग कप रखा गया है। Women's team tennis world cup का नया नाम खेल और समानता और सामाजिक न्याय की कार्यकर्ता बिली जीन किंग के नाम पर रखा गया है और उनके एक सम्मान के रूप में देखा जा रहा है। किसी महिला के नाम पर होने वाला ये सबसे बड़ा टीम टूर्नामेंट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, किस राज्य में भारत की रॉकेट पोर्ट पर लॉन्च पैड की स्थापना की गई है? तो इसका आंसर होगा तमिलनाडु, ऑप्शन ए सही होगा। तो अंतरिक्ष राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने लोकसभा को बताया है कि तमिलनाडु सरकार ने देश के दूसरे रॉकेट लॉन्च पोर्ट की स्थापना के लिए तमिलनाडु की थुथुकुडी में कुल सेकरपट्टिनम में भूमि की पहचान की है। और इसमें देखिए मैं आपको बता दूं कि तैंतालीस हज़ार एक सौ सतासी हेक्टेयर के लिए भूमि सर्वेक्षण पूरा हुआ है। साथ ही साथ वर्तमान में भारत आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में रॉकेट पोर्ट से अपने रॉकेट लॉन्च करता है। भारत में इस, इस पोर्ट में दो लॉन्चिंग पैड हैं। तो आप ध्यान रखेंगे कि अब एक दूसरी भी जगह होगी जो कि तमिलनाडु के थुथुकुडी में होगी और वहाँ पर रॉकेट पोर्ट लॉन्च पैड की स्थापना की जाएगी। ठीक है, तो ये रहा आज की वीडियो को top ten current affair question. आगे देखते हैं कल की क्विज का आंसर। कल आपसे पूछा गया था हाल ही में मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना किस राज्य में शुरू हुई है, जिसका आंसर है गुजरात। दूसरा क्वेश्चन था पूना पैक्ट कब हुआ, इसका आंसर है चौबीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस। आज का क्वेश्चन है ए प्रॉमिस्ड लैंड पुस्तक किसने लिखी है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइए। करंट अफेयर का क्वेश्चन है। जीएस का क्वेश्चन है भारत में जमींदारी एसोसिएशन या लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी, इसका आंसर भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।